हेलो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे जीवन परिचय kavi Bihari का। ठीक है, बिहारी का जीवन परिचय आज हम पढ़ेंगे या कवि परिचय पढ़ेंगे। और इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे कि आपको वीडियो के नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। और इसके अलावा आपको दूसरे कवि और लेखकों के जीवन परिचय चाहिए तो हमारे वीडियो की प्लेलिस्ट में आप आसानी से देख सकते हो। तो बच्चों, ये जीवन परिचय हमने परीक्षा के दृष्टि से बनाया है। परीक्षा में जो जो पॉइंट पे पूछा जाता है उन्हीं पॉइंट पे हमने सरल शब्दों में इसे लिखा है, जिससे कि आपको इसको याद करना भी आसान हो और आपको पूरे नंबर भी प्राप्त हो। तो यहाँ पे सबसे पहला पॉइंट दे रखा है रचनाएं। ठीक है, कवि कवि परिचय में आते हैं जो पॉइंट आते हैं रचनाएं, भाव पक्ष, कला पक्ष और साहित्य में स्थान। तो हमने उन्हीं पॉइंट के आधार पर ये जीवन परिचय बनाया है। तो जो बिहारी जो कवि हैं या रीतिकाल के कवि हैं और इनकी जो रचना है, इनकी एक ही रचना है बिहारी सतसई। ठीक है, एक ही रचना प्राप्त होती बिहारी सतसई, जिसमें कि इनके सात सौ उन्नीस दोहे हैं। दूसरा पॉइंट है भाव पक्ष। भाव पक्ष बिहारी रीतिकाल की रीति सिद्ध धारा के मुख्य कवि हैं। तो बच्चों, जो रीतिकाल था उसकी मुख्य तीन धाराएं थे, रीति सिद्ध, रीतिबद्ध और रीति मुक्त। तो रीति सिद्ध धारा के मुख्य कवि थे बिहारी। बिहारी ने मुख्य रूप से दोहे लिखे हैं। इनके अधिकांश दोहे श्रृंगार रस के हैं। ठीक है, तो बिहारी के जो दोहे मुख्य रूप से कैसे थे? श्रृंगार रस के। इनके काव्य में श्रृंगार रस के संयोग व वियोग दोनों पक्षों का वर्णन हुआ है। बिहारी ने भक्ति व नीति परक दोहे भी लिखे हैं। तो यहाँ पे भाव पक्ष में मुख्य रूप से इनके जो भाव थे, तो मुख्य रूप से हम ये बताएंगे कि बिहारी जो थे वो रीतिकाल की रीति सिद्ध धारा के मुख्य कवि हैं और इन्होंने जो है मुख्य रूप से दोहे लिखे हैं। इनके अधिकांश दोहे श्रृंगार रस के हैं। इनके काव्य में श्रृंगार के संयोग और वियोग दोनों पक्षों का वर्णन हुआ है। तो इनके काव्य के भाव जो थे वह श्रृंगार रस पर ही आधारित थे और श्रृंगार के संयोग और वियोग दोनों पक्षों का वर्णन इन्होंने किया था। बिहारी ने भक्ति और नीति परक दोहे भी लिखे हैं। इसके बाद जो इनकी कला पक्ष पढ़ेंगे हम, तो कला पक्ष में आएगा बिहारी की भाषा शुद्ध साहित्यिक ब्रज भाषा है। ठीक है, शुद्ध साहित्यिक ब्रज भाषा है। भाषा में लोकोक्तियों व मुहावरों के प्रयोग से सौंदर्य उत्पन्न हुआ है। बिहारी के काव्य में अलंकारों का अत्यधिक प्रयोग हुआ है। अनुप्रास, उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा आदि अलंकारों का विशेष रूप से प्रयोग हुआ है। बिहारी का काव्य दोहा छंद में है। तो दोहा छंद में इन्होंने काव्य लिखा था। विभिन्न अलंकार और छंदों का, विभिन्न अलंकारों का प्रयोग किया था इन्होंने और इनके काव्य में लोकोक्ति और मुहावरों का भी प्रयोग हुआ है, जिससे कि काव्य में सौंदर्य उत्पन्न हुआ है। इनकी भाषा जो थी ब्रज भाषा थी। तो बच्चों, आपको ये ध्यान रखना चाहिए कि भाव पक्ष में जो उनके काव्य का मुख्य भाव है उसके बारे में हम बताते हैं। तो यहाँ पे जो उनके भाव थे वे श्रृंगार रस पर आधारित थे। श्रृंगार के संयोग वियोग दोनों पक्षों का वर्णन हुआ है। साथ ही बिहारी ने भक्ति और नीति परक दोहे भी लिखे हैं और यह जो थे रीतिकाल के कवि थे, तो रीतिकाल की सारी भावना इनके काव्य में मिलती है। उसी प्रकार कला पक्ष में मुख्यतः उनकी आती है भाषा, अलंकार और छंद आते हैं। तो हमने यहाँ पे बता दिया कि बिहारी की भाषा जो थी शुद्ध साहित्यिक ब्रज भाषा थी, क्योंकि पूरे रीतिकाल की भाषा ही ब्रज भाषा थी। काव्य में इन्होंने लोकोक्तियों और मुहावरों का प्रयोग किया है, जिससे काव्य में सौंदर्य उत्पन्न हुआ है। बिहारी के काव्य में अलंकारों का भी अत्यधिक प्रयोग हुआ है। ठीक है, अनुप्रास, उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा आदि अलंकारों का विशेष रूप से प्रयोग हुआ है। और बिहारी का जो काव्य था दोहा छंद में है। ठीक है, उसके बाद आखिरी पॉइंट है साहित्य में स्थान। तो बिहारी रीतिकाल के सर्वश्रेष्ठ कवि है। इन्होंने अपने दोहा छंद के माध्यम से गागर में सागर भरने का प्रयास किया है। हिंदी साहित्य में इनका महत्वपूर्ण स्थान है। तो गागर में सागर भरना जो बच्चों, गागर में सागर भरना बिहारी के दोहों के लिए ही यह प्रसिद्ध है कि बिहारी ने अपने दोहों में गागर में सागर भर दिया है, मतलब छोटे से दोहे में बहुत बड़ी बड़ी बातें कह दी है। तो यहाँ पे हमें याद रखना है कि गागर में सागर भरना किस कवि के लिए प्रयुक्त होता है या किस कवि के काव्य के लिए प्रयुक्त होता है, तो हम बताएंगे कि बिहारी के लिए यह शब्द प्रयुक्त होता है कि बिहारी ने अपने काव्य में या दोहों में गागर में सागर भर दिया है। और, और इसके अलावा हमें याद रखना बच्चों कि बिहारी की भाषा शुद्ध साहित्यिक ब्रज भाषा है। ठीक है, ब्रज भाषा है। और यह जो है रीतिकाल की रीति सिद्ध धारा के मुख्य कवि हैं। ठीक है, तो ये पॉइंट हमें याद रखना है। इनकी जो रचना है बिहारी सतसई है। इस प्रकार यदि हम लिखेंगे, इन इन बिंदुओं के आधार पर हम लिखेंगे तो हमें पूरे नंबर मिलेंगे। और ये बिहारी का कवि परिचय है, आप इसे याद कर लेना है, जिससे कि आपको आगे जो भी परीक्षा उसमें आसान रहे।